नमस्कारम दोस्तों, मैंने मानव की उत्पत्ति की एक पिंड थ्योरी आपको बताई थी और मैंने कहा था कि प्राकृतिक घटना के कारण चार तत्व पृथ्वी, जल, वायु और अग्नि ये मिले और इनके मिलने से आकाश तत्व की उपस्थिति में, आकाश तत्व ऐसे है जैसे ये रिंग है, इसमें भी आकाश तत्व बीच में उपलब्ध है, वैसे ही हर जीव जंतु में आकाश तत्व है। आकाश तत्व उस तरीके से हर जीव में है जिस तरीके से एक धागे में मोती पिरोए हुए हों, वैसे ही सभी जीव जंतु उस आकाश तत्व में पिरोए गए हैं। वो आकाश तत्व सभी में उपस्थित है, जैसे इस छल्ले में भी आकाश तत्व है। तो क्या हुआ, वो जो घटना घटी, प्राकृतिक घटना, मैंने कहा था कि जैसे प्राकृतिक घटना के कारण पत्थर टकराए और अग्नि उत्पन्न हो गई, जैसे अभी बाढ़ आई है, यह एक प्राकृतिक घटना है। इस घटना के कारण कई जगह पर टापू बन जाएंगे, कई जगह पर मिट्टी के कटाव के कारण बहुत गहरे गहरे गड्ढे बन जाते हैं। तो ऐसे ही प्राकृतिक घटना के कारण अभी सदगुरु जग्गी वासुदेव ने भी बताया है कि जो सृष्टि की उत्पत्ति हुई, उन्होंने पूरी सृष्टि की उत्पत्ति बताई, वो एक महागर्जन के कारण हुई। और जो बिग बैंग थ्योरी बताई गई थी उसमें भी वो ये बता रहे थे कि एक विस्फोट हुआ था और उस विस्फोट होने के कारण ये सृष्टि बन गई, एक ऊर्जा का महाविस्फोट। मैं भी उसी को कहना चाह रहा हूं। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि यहां जो हुआ उसको किसी ईश्वर ने नहीं किया, वो प्राकृतिक रूप से घटा है। बहुत सारी घटनाएं प्राकृतिक रूप से हो रही हैं और हम यदि कहें कि इसको देखने वाला कौन था, साक्षी कौन था कि ये पिंड की घटना घटी, तो हमारा जो साक्षी है, जो हमारे स्वप्न को देखता है और हकीकत में बताता है कि तुमने ये स्वप्न देखा, और वही हमारी उत्पत्ति को, अंत को, जन्म को, मृत्यु को बता सकता है। उस साक्षी को जाने बिना हम किसी की भी बात पर कैसे विश्वास कर सकते हैं? मान लो ये बात तुलसी ने कही, तो तुलसी ने जो कहा वो हम कैसे मान लें कि वो सत्य है? तुलसी से किसी ने कहा, किसी वेद में, किसी शास्त्र में लिखा, तो जिसने शास्त्र वेद लिखा उसको किसने देखा कि इसने जो कहा है वो सत्य है? वेद शास्त्रों को लिखने वाले ने जो कहा है हम कैसे मान लें कि वो सत्य है? क्योंकि उसने जो देखा उसको किसने देखा?
कि ये जो देख रहा है वो सत्य है? ऐसे हम नहीं जान पाएंगे। हम अपने साक्षी को जब देख लेंगे, जो हमारी जन्म मृत्यु के समय रहता है, इस पृथ्वी के प्रलय के समय रहता है, पृथ्वी की उत्पत्ति के समय रहता है, जो सोने में भी रहता है और इस जागृति में जब हम हैं तब भी रहता है, और इससे भी बड़ी जागृति में जब हम समाधि में चले जाते हैं तब भी रहता है। उस साक्षी का प्रमाण ही सबसे बड़ा साक्ष्य है, वरना हम कैसे भी किसी भी बात को नहीं समझ सकते हैं, कोई कितना भी समझाने की कोशिश कर ले। तो वो जो घटना घटी पिंड बनने की, प्राकृतिक रूप से घटी, चारों तत्व इकट्ठे हो गए और उनके बीच में एक विस्फोट हुआ और उसके कारण उस पिंड की, उस मनुष्य की उत्पत्ति हुई। वो जो घटना प्राकृतिक रूप से घटी थी, यदि उस घटना को अभी जान लिया जाए कि वो टेम्परेचर कितना था जिस टेम्परेचर में वो घटना घटी, कौन से तत्व का अनुपात कितना था जिससे मिलकर के वो पिंड बना, तो यदि उसको समझ लिया गया तो अभी भी हम उस पिंड की रचना खुद कर सकते हैं। और ऐसा हमारे ऋषि मुनियों द्वारा किया जाता रहा है। वाल्मीकि ने घास फूस का पुतला बनाया और उसमें प्राण डाल दिए और वो कुश बन गया। लव और कुश दो राम के पुत्र हुए ना। और द्रौपदी की यज्ञ से उत्पत्ति और बहुत सारे राक्षसों की यज्ञ से उत्पत्ति, ये क्या था? ये वो विज्ञान ही था, उस विस्फोट को कराया जाता था जिससे उस पिंड की उत्पत्ति हुई थी। वो प्राकृतिक रूप से हुई थी, यहां पर कृत्रिम तरीकों से कराया जा रहा है। और इस बात को वैज्ञानिक भी जान लेंगे कि किन-किन तत्वों की उपस्थिति में वो घटना घटती है, लेकिन वो उस तापमान को जान लें जिस तापमान पर वो घटना घटी, उस विस्फोट की तीव्रता को जान लें, तो फिर वो भी एक मनुष्य की उत्पत्ति कर सकते हैं। कोई बड़ी बात नहीं है। जब हमारे ऋषि मुनियों ने की है तो ये भी कर सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे उत्पन्न होते थे यज्ञों के द्वारा, उन्हें कृत्रिम रूप से प्रकट किया जाता था। और ये वही हो सकता है जहां इन चारों तत्वों की उपस्थिति समान रूप से है जितनी चाहिए। यदि कोई ईश्वर बना रहा होता तो फिर वो मंगल पर भी बना देता, वो फिर चंद्र पे भी बना देता, उन पर क्यों नहीं बना पा रहा है? क्योंकि वहां पर इन तत्वों की उपस्थिति जितनी चाहिए अनुपात में वो नहीं मिल पा रही है, इसलिए वो प्राकृतिक घटना नहीं घट पा रही है, वरना वहां पर भी जीवन उत्पन्न हो जाता, वो पिंड उत्पन्न हो जाता। लेकिन क्या है कि हमारी कुछ मान्यताएं हैं जिन्होंने मान रखा है कि किसी ईश्वर ने हमें बनाया, हम कह दें कि राम ने हमें बनाया, ऐसे ऐसे बनाया तो हिंदू खुश हो जाएंगे। हम कह दें अल्लाह ने हमें बनाया तो जो मुस्लिम भाई हैं वो खुश हो जाएंगे, और जैसे बाइबल में बताया वैसे बनाया तो भाई ईसाई खुश हो जाएंगे। लेकिन जब क्राइस्ट आए, जब राम आए, जब मोहम्मद आए, उससे पहले भी जीवन था। जब हमने ये सब धर्म ये सब बना लिए, उनसे पहले भी जीवन था। तो जो जीवन की उत्पत्ति हुई है, मनुष्य को इतना अपने आप को महान नहीं मान लेना चाहिए, इतना अपने आप को वरिष्ठ नहीं मान लेना चाहिए जितना वो समझ रहा है। तुमने जानवरों से बिना पूछ बताए ही तो अपने आप को महान घोषित कर दिया कि हम सबसे महान हैं इस धरती पर। क्या पता जानवर कहते हो कि हम सबसे महान हैं, ये मनुष्य सबसे छोटा है। तुमने क्या उससे पूछा है कि हम महान हैं? मनुष्य अपने आप को जो महान समझ रहा है ना, यही मनुष्य की सबसे बड़ी मूढ़ता है। और यदि मनुष्य इस धरती पर सबसे समझदार प्राणी होता तो छोटी-छोटी बातें उसकी समझ में नहीं आई, उसने ईश्वर को अलग मान लिया, अल्लाह को अलग मान लिया, जबकि हर व्यक्ति की जीने की मरने की सब प्रक्रिया बिल्कुल एक सी है। उसकी जो क्रियाएं हैं वो बिल्कुल एक सी हैं। सूर्य की रोशनी उसको भी चाहिए, उसको भी चाहिए, हवा पानी उसको भी चाहिए, सब कुछ एक सा है। लेकिन इतनी जो भिन्नता उसने पैदा कर ली, ये उसकी मूढ़ता है। इतने युद्ध उसने लड़ लिए, ये मनुष्य जाति की मूर्खताएं तो हैं, ये समझदारी है। इससे मनुष्य को समझदार कैसे कहें हम, कैसे मान लें कि यह सबसे समझदार प्राणी है। तो दोस्तों, ये मनुष्य की उत्पत्ति की हो या सृष्टि की उत्पत्ति की, यह जो प्राकृतिक घटना घटी है ये बहुत जल्दी नहीं तो बहुत बाद में कभी ना कभी तो समझ में आ जाएगी, क्योंकि जब जो बात कही जाती है उस समय तो वो बात कभी किसी को समझ में आई ही नहीं है। तो कभी ना कभी बात समझ में जरूर आएगी और वैज्ञानिक इस तथ्य पर पहुंचेंगे। धन्यवाद।